टीवी इंड़स्री का मशूर कॉमेडी शो दो कपिल शर्मा शो कौन नहीं देखता इस शो को होस्ट करने वाले कॉमेडियर कपिल शर्मा की लोग प्रेयता की बात की जाये तो वहाँ बॉलिवूड की अबनीताओं से कम नहीं कपिल शर्मा के आज के समय में इतने चाहने वाले हो गए हैं जिसकी कोई गिनती नहीं कप्पिल शर्मा कॉमेडी नाइट्स विट कापिल को भी होस्ट कर चुके हैं ऐसे में आग को बता दें कि कप्पिल शर्मा की शादी गिन्नी चतरत के साथ हुई थे लेकिन शादी करने से पहले कप्पिल शर्मा एक लड़की के बेहद ही जियादा दिवाने हुआ करते थे हलाकि आज भले ही कप्पिल शर्मा अपनी वाइब गिन्नी चत्रत के साथ खुशी खुशी जीवन प्यतियत कर रही है लेकिन बता दे कि कप्पिल शर्मा की गिन्नी से साधी करने से पहले भी एक अफियर रहा था दरसल गिन्नी से पहले भी कप्पिल शर्मा बॉलिवर्ट के एक खुबसूरत अबिनेत्री की प्यार में थे जो बेहत खुबसूरत है हलाकि अब उनकी शादी हो चुकी है गिन्नी से पहले जिस एक्ट्रेस के साथ कप्पिल शर्मा रिलेशनसिप में थे वो कोई और नहीं बलकि दीपिका पादिकोन थी हलाकि दीपिका ने कभी कप्पिल शर्मा को फेलिंग नहीं दी लेकिन कप्पिल खुद बताते हैं कि वह कॉलिस की दिनों से ही दीपिका पादिकोन को पसंद करते थे और वे उन्हीं से साधी करना चाहते थे यह बाद खुद कप्पिल शर्मा ने एक शो के दोरान दीपिका के सामने बताई थी कि वह उन्हें पसंद करते हैं और उनसे शादी करना चाहते हैं उनकी आवाज सुनने के बाद वहां मुझूद सभी लोग हसने लग जाते हैं लेकिन अपका पिशर्मा गिनने से शादी करने के बाद अपने जिन्दगी हसी खुशी व्यतित कर रहे हैं